मैं आपके मैं आपके आपके बयान मेरे पास है, मेरे पास सवाल है उसको लेके।
हम्म, आप सवाल लेंगे?
हाँ हाँ सवाल है, सवाल है मेरे पास <laughs> आपसे।
तो सवाल कौन आपके पास हाँ सवाल है सर। हाँ हाँ।
हाँ तो आपने बिना बताए, बिना किसी कारण के आप आशा भोसले पे आपने कमेंट करना शुरू किया और आपने कहा, नहीं चलिए ये ओपिनियन है।
बिना कारण।
अभी आपने कहा आशा भोसले के कमेंट पे आपने कहा व्हाट डज आशा ताई से, आशा ताई क्या कहती हैं, अतिथि देवो भवा। तो फिर आप क्यों नहीं कहते, ये क्यों नहीं कहते जब कसाब का अरेस्ट हुआ था? ये क्या बात? बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे देश हमारे देश को खत्म करने के लिए रुके हुए हैं। Now mister Raj Thackeray, क्या आप रूना लैला, आबिदा परवीन को कसाब के साथ कंपेयर कर रहे हैं? आप क्या कोई टेररिस्ट म्यूजिशियन डिबेट शुरू कर रहे हैं? ये ये इस तरह का एक्सट्रीम कमेंट, एक्सट्रीम कमेंट।
श, शायद मुझे लगता है कि मेरा स्पीच लोग आप लोग ठीक से पढ़ते नहीं या तो देखते नहीं है, मैं वही बोल रहा हूँ।
मेरे पास आपका स्पीच है,
मैं बात ये है, ये आबिदा परवीन या रूना लैला उनके लिए ये जजेस है, ओके। लेकिन जो कलाकार आ रहे हैं वो पाकिस्तान से आ रहे हैं, बांग्लादेश से आ रहे हैं। मुझे सिर्फ इतना ही कहना है कि जो देश पाकिस्तान हो या बांग्लादेश, इतनी सारी हरकतें अपने देश में हो रही है, इतने ब्लास्ट हो रहे हैं, इतने लोग मर रहे हैं, इतने लोग मरने के बाद भी हम लोग उनके कलाकारों को बुलाते हैं। मुझे एक बात बताइए, आशा भोसले या लता दीदी या अपने कलाकारों को पाकिस्तान खुला है क्या?
अब क्यों कह रहे हैं आप, पहले क्यों नहीं कहा?
यानी
यानी यानी बात यह है कि पिछले तीन सालों में Raj Thackeray ने तो ऐसी बात नहीं कही कि कि आप कि ये ये ये, ये आप
हाँ, मुझे देखिए, मुझे एक मिनट, बेसिकली आशा जी के प्रति मुझे आदर है। मुझे लगा कि आशा जी को ऐसी चीज़ नहीं करनी चाहिए थी। बाकी वो महेश भट्ट या और कोई करे तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बात यह है क्योंकि वो वैसे ही है। बात ऐसी है कि ये आशा जी जब बात करती है, आशा जी ने जब ये प्रोग्राम स्वीकार किया है, इस प्रोग्राम को स्वीकार किया है, मुझे लगता है कि आशा जी को ये करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
क्यों?
वो कहती है खुद को कि मैं सावरकरवादी हूँ, मैं हिंदुत्ववादी हूँ। ये जब पर्सनली हम लोग जब मिलते हैं तब ये बातें करती है। बात ऐसी है कि मुझे, मैं देखिए, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैं एक कलाकार हूँ, मुझे मालूम है कला क्या होती है। बात सिर्फ कलाकारों की नहीं है। उनको अगर यहाँ पे अगर बंद किया जाए, उनको पैसे मिलते हैं, हिंदुस्तान से पैसे मिल रहे हैं उनको, वहां पे उनके देश में कोई नहीं पूछ रहा है। मैं चाहता हूं कि उनको अगर यहां पे बंद कर दे तो वो अपने गवर्नमेंट पे प्रेशर लाए और कहे कि आप ये जो हरकतें उस देश में कर रहे हैं उसकी वजह से हमें वहां जाने का प्रॉब्लम हो रहा है, हमें वहां पे पैसे नहीं मिल रहे हैं, यहां पे भी नहीं मिल रहे हैं।
आपको लगता है कि रू, रूना की आबिदा परवीन कह देंगी और पाकिस्तान, नहीं नहीं मैं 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 आप आपने आपके आबिदा परवीन कह देंगी या कोई कह देगा और पाकिस्तान की सरकार की जो नीति है वो बदल जाएगी?
आबिदा परवीन और रूना, रूना लैला की बात नहीं कर रहा हूं मैं। प्रेशर तो देखो, प्रेशर तो आना चाहिए। एक तो हमें मालूम है वो देश सुधारने वाले हैं नहीं, तो उसके लिए एक तरीका तो ढूंढो।
अपने यहाँ पे इतने लोग मारे जाने के बाद भी, इतने लोग मर रहे हैं, इतने ब्लास्ट में आज तक मरे हुए हैं, उसके बाद भी हम लोग बोल रहे हैं कि नहीं अमन और शांति की बात करें।